स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि मतलब एग्जाम में किस टाइप्स का क्वेश्चन MCQ में पूछा जाता है। और जब आपका एग्जाम आएगा तो उस टाइम पे तो हम लोग क्या करेंगे कि पूरा का पूरा जो पेपर होता है सीरीज उसको स्टार्ट करेंगे और एक एक पेपर को सॉल्व करेंगे, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, फिजिकल। तो फिलहाल में अभी आज हम लोग देखने वाले हैं और जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है डी ब्लॉक का, जितना अभी तक मैंने पढ़ाया है बस उसी से रहेगा क्वेश्चन, क्योंकि अभी मैं आगे जब पढ़ाऊंगा तो फिर उसका बनाऊंगा। तो आइए देखते हैं किस टाइप्स का क्वेश्चन पूछा करता है। जैसे यहाँ पे मैंने चार क्वेश्चन लिखा है, पहले चार क्वेश्चन हैं और एक एक क्वेश्चन को बारीकी से एनालाइज करेंगे। तो पहले पहला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या इसमें बोल रहा है। तो पहला क्वेश्चन ये है कि the transition element have general electronic configuration, यानी यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है। अब चारों ऑप्शन में से इसमें से पूछा है कि कौन सा जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा डी ब्लॉक एलिमेंट का। ये तो मैंने सबसे पहले बताया था। देखिए पहचानने का तरीका, तो जब मैंने बताया था कि जब डी ब्लॉक एलिमेंट हम लोग पढ़ा था तो वहाँ पे जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो लिखा गया था एन माइनस वन, डी में मैंने बताया था कि टेन इलेक्ट्रॉन फिलअप होते हैं और एन में क्या होता है वन से यहाँ पे एस होता है, टू इलेक्ट्रॉन फिलअप किए जाते हैं। तो अब हम लोग कैसे पहचानेंगे? पहले तो यहाँ पे N minus one D ten तक तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे एस में अब जीरो इलेक्ट्रॉन फिलअप किया है, तो जाहिर सी बात है कि ये वाला जो तरीका है ये तो हमारा सेटिस्फाइड हो नहीं रहा है, तो ये पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। अब क्या होगा, जब हम लोग सेकंड में जाएंगे तो सेकंड में मैंने बताया था कि एस में हमारे एक से दो इलेक्ट्रॉन फिलअप किए जाएंगे। तो जब एस में एक से दो इलेक्ट्रॉन फिलअप किए जाएंगे तो यहाँ पर तो केवल एक ही इलेक्ट्रॉन दिखा रहा है, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। अब यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन फिलअप किया है और हम लोग को चाहिए क्या, एक से दो इलेक्ट्रॉन दोनों एक साथ चाहिए, क्योंकि ये जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। तो यानी आपका करेक्ट आंसर कौन सा होगा, डी। हालांकि मैंने इसको सॉल्व करके बताया, लेकिन फिर भी आपको पता होगा, ऑलरेडी आप क्वेश्चन को देखते ही पहचान गए होंगे, क्योंकि हम लोगों ने एकदम इजी वे में डी ब्लॉक को एनालाइज किया है। अब नेक्स्ट आते हैं, ये थोड़ा हटके क्वेश्चन है लेकिन अच्छा क्वेश्चन है कि F E three, F E three O four is an example of mixed oxide, normal oxide, non stoichiometric oxide, या इसमें से कोई नहीं होगा। तो देखिए जो एफ ई थ्री ओ फोर होता है इसको हम लोग कहते हैं मैग्नेटाइट।
ये आयरन का एक ओर होता है। तो अब ये किस टाइप्स का ऑक्साइड है? अगर आप जानते होंगे कि जैसे दो ऑक्साइड होंगे, एक मेटल के दो ऑक्साइड भी एग्जिस्ट कर सकते हैं डी ब्लॉक में। तो अब ये जो हमारा बना है F E three O four, इसमें आयरन का दो ऑक्साइड मिक्स किया गया है। अब जब दो ऑक्साइड को कंबाइंड करके तीसरा ऑक्साइड बनाएंगे तो जाहिर सी बात है वो मिक्स्ड ऑक्साइड में आएगा, तो यानी इनमें से कोई ऑप्शन नहीं होगा। नॉर्मल ऑक्साइड का मतलब होता है कि वो सिंपल एक ही ऑक्साइड होगा। तो मिक्स्ड ऑक्साइड कैसे हुआ ये? ये हमारा बना होता है एफ ई ओ और F E two O three का कॉम्बिनेशन होता है। अब अगर इसको कंबाइंड करेंगे तो एफ ई एफ ई मिलकर के एफ ई थ्री और तीन एक चार ऑक्सीजन मिलकर F E three O four में कन्वर्ट होगा। तो जाहिर सी आप बात है कि इसका सही ऑप्शन क्या है, ए है। A is the correct answer इसका है, मतलब F E three O four. अब आगे आते हैं। अब यहाँ पे पूछा है कि गोल्ड इज अटैक बाई, यानी जैसे कहने का मतलब है कि मान लीजिए मैं, मेरे पास चार कंटेनर है, चार कंटेनर। पहले कंटेनर में concentrate H two S O four भरा है, दूसरे कंटेनर में कंसंट्रेट एच सी एल भरा है, और तीसरे कंटेनर में कंसंट्रेट नाइट्रिक एसिड भरा है, और चौथे कंटेनर में एक्वारेजिया भरा है। पहले तो एक्वारेजिया का मतलब आपको पता होना चाहिए। जो एक्वारेजिया होता है इसे हम लोग रॉयल वाटर भी कहते हैं। और ये रॉयल वाटर कैसे बनाया जाता है? कंसंट्रेटेड थ्री पार्ट नाइट्रिक एसिड लेते हैं, मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड लेते हैं, और थ्री पार्ट हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एक पार्ट नाइट्रिक एसिड। यानी कैसे बनेगा, जब हम लोग थ्री पार्ट एच सी एल लेंगे और one part H N O three लेंगे और इनको मिलाएंगे तो क्या बनेगा, एक्वारेजिया। खास बात होता है कि ये तीनों हमारे क्या होते हैं, कंसंट्रेट होते हैं। तो जो गोल्ड होता है, गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर, इस टाइप्स के जो हमारे एलिमेंट होते हैं इनको नोबल मेटल हम लोग मान के चलते हैं। और मैंने आपको बताया था कि जो नोबल मेटल होता है, गोल्ड हो गया, प्लेटिनम हो गया, ये सब हमारे नोबल मेटल होते हैं। तो जाहिर सी बात है कि गोल्ड जब नोबल मेटल है तो वो एसिड के साथ तो रिएक्ट नहीं करेगा, तो यानी नाइट्रिक एसिड हो या एच सी एल हो या सल्फ्यूरिक एसिड हो कंसंट्रेट फॉर्म में, इनके साथ रिएक्शन नहीं करेगा। तो इसीलिए गोल्ड और प्लेटिनम को डिसॉल्व करने के लिए एक्वारेजिया को डेवलप किया जाता है। और एक्वारेजिया एक हार्ड कंपाउंड होता है, इसलिए इसको रॉयल वाटर कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये गोल्ड जैसे कंपाउंड को डिसॉल्व करता है, यानी दो एसिड को मिला करके एक्वारेजिया बनाया जाता है। और यहाँ पे जो एक्वारेजिया बनता है वो कंसंट्रेट एसिड के मिक्सचर से बनता है।
और यहाँ पे इसका जो प्रोडक्ट बनता है NOCl बनता है, और यहाँ पे क्लोरीन भी बनता है। और यही जो क्लोरीन होता है फ्री रेडिकल के फॉर्म में, ये क्लोरीन, इसको नेसेंट क्लोरीन भी बोला करते हैं। यही नेसेंट क्लोरीन क्या करता है, गोल्ड के साथ रिएक्ट करके एक कंपाउंड बनाता है H A U C L four. इसको हम लोग पढ़ते हैं आरिक या क्लोरोआरिक एसिड बोला करते हैं इसको। तो यानी गोल्ड हमारा किसमें डिजोल्व होगा, एक्वा रेजिया में डिजोल्व होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि which of the following species is paramagnetic. इसमें से पूछा है, चार ऑप्शन दिया है और चारों में से पूछा है कि कौन सा स्पीसीज हमारा पैरामैग्नेटिक होगा। और पैरामैग्नेटिक पहचानने के लिए मैंने आपको बताया था कि एलिमेंट या आयन के पास हमारे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। अगर उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा तो वो पैरामैग्नेटिक है, अगर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा तो डायामैग्नेटिक है। तो चेक करते हैं, पहले तो हाइड्रोजन दे दिया है। हाइड्रोजन जो होता है ये डायामैग्नेटिक होता है, पहले तो याद रखिए हाइड्रोजन क्या होता है, डायामैग्नेटिक होता है। कैसे पता? हाइड्रोजन का एक्सप्लेनेशन हम लोग एमओटी थ्योरी के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, या फिर जब H2 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो यहाँ पे वन एस टू लिखेंगे, और वन एस टू मतलब एक बॉक्स में दो इलेक्ट्रॉन फिलअप किए जाएंगे, मतलब ये पेयर्ड सिस्टम है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, डायामैग्नेटिक। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे लिखा है सी यू प्लस। अब सी यू प्लस से आपको क्या पता चलेगा, यानी आपको कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन पता होना चाहिए। कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, three D ten four S one. तो यानी यहाँ पे देखिए अब ये कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन है, लेकिन एक पॉजिटिव चार्ज है तो एक इलेक्ट्रॉन एस वाले से रिमूव होगा, तो क्या है, थ्री डी टेन सिस्टम है। और थ्री डी टेन सिस्टम का मतलब डी ऑर्बिटल क्या है, फुली फिल्ड है, मतलब डी में क्या है, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो इसीलिए सी यू प्लस भी क्या होगा, डायामैग्नेटिक होगा। यानी ये दोनों हमारे क्या होंगे, डाया। लेकिन ये जो सी यू प्लस टू होता है और ये जो कॉपर क्रिस्टल है, कॉपर क्रिस्टल का मतलब कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन लिख देते हैं सीधा सीधा, और क्या, three D ten four S one बनेगा। और जब three D ten four S one है तो यहाँ पर भी डी ऑर्बिटल फुली फिल्ड है, एस वाले से मतलब होता नहीं डी ब्लॉक एलिमेंट के केस में। तो अब यहाँ पे सी यू प्लस टू जो बचा इसका चेक करेंगे तो थ्री डी टेन होता है, फोर एस वन होता है, ये कॉपर का, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, यानी क्या बना थ्री डी नाइन सिस्टम, यानी C U plus two is the correct answer, क्योंकि सी यू प्लस टू में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, क्योंकि यहाँ पे डी नाइन सिस्टम होता है। तो ये चार क्वेश्चन थे और ये चारों के चारों क्वेश्चन अपने आप में जबरदस्त यानी बेहतरीन क्वेश्चन थे। तो इसको करने का यही तरीका है और पहचानने का भी यही तरीका है। तो मैंने जो भी लेक्चर अब तक पढ़ाया है इनऑर्गेनिक का डी ब्लॉक के ऊपर, तो उसमें अगर आप देखेंगे, अगर वीडियो को आप अच्छे से एनालाइज किए होंगे तो ये क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हैं, बहुत बड़ी ये क्वेश्चन नहीं है मतलब। तो इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे, तो उतने समय मैंने सोचा कि जब तक आप स्क्रीनशॉट ले रहे हैं तब तक मैं नया क्वेश्चन लिख देता हूँ, तो मैंने क्वेश्चन भी लिख दिया। अब तक हम लोग चार क्वेश्चन लगा चुके हैं, अब बाकी का जो छः बचा था मैंने फिर से लिख दिया। टोटल टेन क्वेश्चन करेंगे और टेन के टेन क्वेश्चन क्या होंगे, अपने आप में बेस्ट क्वेश्चन होंगे, एकदम ज़बरदस्त। देखिए इसमें से क्या पूछा है, पहले पांचवा, which of the following is not a transition element. अब यहाँ पे चार ऑप्शन हैं, अब इसमें से आपसे पूछा है कि इनमें से कौन सा एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। तो ट्रांजिशन वर्ड का यूज मैंने बताया था कि तब करते हैं जब डी ऑर्बिटल पार्शियली फिल्ड होता है, और जिनमें डी ऑर्बिटल पार्शियली फिल्ड होता है उनमें डी डी ट्रांजिशन होता है। तो उसमें मैंने पहले ही बता दिया था कि जिंक, कैडमियम, मरकरी को हम लोग ट्रांजिशन एलिमेंट में काउंट नहीं करते हैं, क्योंकि इनका डी ऑर्बिटल फुली फिल्ड होता है, जिसके थ्रू इनमें डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं होता है। तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसमें सारे के सारे डी टेन सिस्टम होते हैं। अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following is ion is colourless. मैंने आपको ये भी बताया था कि कलर बताने का सबसे अच्छा तरीका है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, जितना उसके ऊपर चार्ज होगा उतना इलेक्ट्रॉन रिमूव करेंगे। उसके बाद अगर वो आयंस हमारा पैरामैग्नेटिक होगा तो कलरफुल होगा और डायामैग्नेटिक होगा तो कलरलेस होगा। तो अगर हम chromium C U plus two, C U plus one, C R plus two, C R plus three, अगर हम यहाँ पे क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, तो अगर क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो क्या होता है, three D five four S one. तो अगर क्रोमियम में से एक इलेक्ट्रॉन निकाला जाएगा तब भी, और तीन इलेक्ट्रॉन निकाला जाएगा तब भी इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, यानी क्रोमियम हमारा कलरफुल होगा। अब बचा हमारा C U plus two, C U plus two में भी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, मतलब ये पैरामैग्नेटिक है तो क्या होगा, कलरफुल होगा। तो यानी एक ही ऑप्शन आपका बचा C U plus. C U plus जो होता है इसमें डी टेन सिस्टम होता है, और डी टेन सिस्टम होने के कारण ये क्या होता है, कलरलेस होता है। ये पहचानने का एक अच्छा तरीका होता है जो मैंने आपको लेक्चर में सिखा रखा है। अब आगे देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है। इनमें से निकिल का ऑक्सीडेशन स्टेट पूछा है, और ऑक्सीडेशन स्टेट मैंने निकालना भी बताया था। तो जिसका निकालना होता है उसका एक्स मानते हैं, तो निकिल का कितना मानते हैं एक्स, और यहाँ पे सी यू है, न्यूट्रल है, तो इसका कितना होगा जीरो। तो चार बार दिया है तो चार इंटू जीरो इक्वल टू कोई चार्ज नहीं तो जीरो लिखेंगे, एक्स इक्वल टू कितना आएगा जीरो। यानी टेट्रा कार्बोनिल निकिल में निकिल का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होता है। कैसे निकाला जाता है मैंने आपको सिखा रखा है। तो ये अपने आप में ज़बरदस्त क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, तो अगर आपको पता होगा तो आप आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, Which ion is colourful? C U plus two, zinc plus two, scandium plus two, इनमें प्लस थ्री, इनमें से कोई नहीं। तो जो सी यू प्लस टू होता है और जिंक प्लस टू होता है, तो कलरफुल वही होगा जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, मतलब पैरामैग्नेटिक वाले। जो सी यू प्लस टू होता है ये पैरा होता है, तो पैरा होने के कारण ये क्या होगा, कलरफुल होगा। ठीक, अब जिंक प्लस टू में डी टेन सिस्टम होता है तो ये क्या होगा, कलरलेस होगा। स्कैंडियम प्लस थ्री में जीरो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो जीरो इलेक्ट्रॉन है तो डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं होगा, और जब डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं होगा तो वो क्या होगा, आयंस क्या होगा, कलरलेस होगा। यानी इसका राइट आंसर क्या है, C U plus two. C U plus two is the correct answer. अब नेक्स्ट आते हैं nine, which ion have highest magnetic moment. पहचानने का तरीका म्यू, और मैंने बताया था कि म्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक मोमेंट बोलते हैं। कैलकुलेट करने का तरीका भी मैंने आपको सिखाया था कि मैग्नेटिक मोमेंट को कैलकुलेट करने का सबसे अच्छा तरीका भी मैंने आपको बताया था कि फार्मूला, मेन बात है कि सारा का सारा हमारा जो काम होता है फार्मूले से ही होता है। म्यू इक्वल टू रूट में N into N plus two वाला फार्मूला लगाएंगे और यहाँ पे बी एम लगा देंगे, यही हमारा बताएगा। और यहाँ पे एन हमारा नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो यहाँ पे चेक कर लेते हैं ना कि किसके पास जितना ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, और जिसके पास जितना ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा उसका मैग्नेटिक मोमेंट का वैल्यू उतना ज़्यादा आने वाला है। अगर स्कैंडियम प्लस थ्री के पास जाएंगे तो इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना होगा, जीरो। अगर सी यू प्लस टू के पास जाएंगे तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना होगा, एक। और अगर सी यू प्लस वन में जाएंगे तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, और एम एन प्लस टू में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना होगा, फाइव। यानी जब एन का वैल्यू फाइव रखेंगे तो five into five plus two, यानी यहाँ से क्या बना, सेवन, सेवन में मल्टीप्लाई कर लीजिएगा फाइव का, तो यानी सबसे ज़्यादा मैग्नेटिक मोमेंट किसका बनेगा, एम एन प्लस टू का बनेगा। तो ये एक पहचानने का सही तरीका है। तो पहचान वही पाएगा जो अच्छे से मेरे लेक्चर को एक एक करके देखा रहेगा। तो अगर कोई अगर आए अब कहे कि मतलब पहली बार इसको देख करके सीरीज़ को सॉल्व कर दें प्रॉब्लम, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो अगर ऐसे भी बच्चे हैं जो इस सीरीज़ को पहली बार देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि पहले लेक्चर देखिए जो डी ब्लॉक का अपलोड है, वहाँ पे पूरा का पूरा एक एक टॉपिक क्लैरिटी के साथ में सिखाया गया है कि कैसे कैलकुलेट करना है किसी भी चीज़ को। तब उसको आकर के देखिए तो आपको ये बड़ा अच्छे से समझ में आएगा और अच्छा है लगेगा इसको सॉल्व करने में भी। Next, which is transition element. इनमें से कौन सा ट्रांजिशन एलिमेंट है? ट्रांजिशन एलिमेंट हमारा वही होता है जिसका डी ऑर्बिटल क्या होता है, पार्शियली फिल्ड होता है, मतलब डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल होता है। तो जिंक तो ऑलरेडी नहीं है, कैडमियम ऑलरेडी नहीं है, बच्चा कॉपर और स्कैंडियम, यही दोनों हमारे क्या होंगे, ट्रांजिशन एलिमेंट होंगे। तो कभी-कभी क्या होता है कि जो आंसर होता है वो हमारा दो से ज़्यादा भी सही होता है, तो इसको आपको ध्यान में रखते हुए काम करना पड़ेगा। तो आपको आज का ये वीडियो समझ में आ चुका होगा, और अगर आपको ये वीडियो समझ में आया या अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। तब तक मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक आप इसको सॉल्व करिए अच्छे से, ठीक है।